प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग जीआईसी हो, PGT हो, TGT हो, उसके बाद आपका NEET एग्जाम हो, उन सब के लिए हिंदी की क्लासेस कर रहे हैं और जिसमें हम लोग एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं और एनसीईआरटी में हम लोग यहाँ तक पहुँच चुके हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिका पढ़ चुके थे, आगे बढ़ना है यूकैरियोटिक कोशिका से लेकर के और पूरा लास्ट तक पढ़ना है। उसके बाद हम लोग कवर करेंगे टिश्यू, टिश्यू के बाद फिर ऑर्गन सिस्टम पे चले जाएंगे, पूरी फिजियोलॉजी कवर करने के बाद हम लोग रिटर्न आएंगे। 15 फरवरी से पहले इतना कोर्स कर लेना है और साथ में इनके प्रैक्टिस पेपर कर लेने, यानी इनके जो क्वेश्चन आंसर होते हैं उसको कर लेने। जैसा कि मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि जितने भी प्रैक्टिस पेपर होंगे उन सभी प्रैक्टिस पेपर को हम बायो स्टडी पॉइंट पे करवा रहे हैं, तो आप उस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो कर लीजिए, वरना आप नीचे एक नंबर है उस नंबर पर आप whatsapp कर दीजिए, हम आपको लिंक शेयर कर दिया करेंगे, तो वहाँ से आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। यूकैरियोटिक कोशिकाएं सभी आद्य जीव, पादप, प्राणी व कवकों में यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में झिल्लीदार अंगकों की उपस्थिति के कारण कोशिका द्रव्य विस्तृत कक्षयुक्त प्रतीत होता है। कह रहा है कि इसमें झिल्लीदार अंगक पाए जाते हैं। जैसा कि आप प्रोकैरियोटिक कोशिका में पढ़े थे कि इसमें झिल्लीदार अंगक नहीं पाए जाते हैं, इसीलिए वहां पे राइबोसोम पाया जाता है। राइबोसोम कैसा अंगक है? झिल्लीदार अंगक नहीं है और राइबोसोम दोनों कोशिकाओं में पाया जाता है, यूकैरियोटिक में भी प्रोकैरियोटिक में। आप जानते हैं, बस इन सब चीज़ों को एक बार मेमोराइज करना, आप सब कुछ पढ़े हैं मुझे पता है। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में झिल्ली में केंद्रक आवरण युक्त व्यवस्थित केंद्रक पाया जाता है और सबसे बड़ी चीज यहाँ पे है कि झिल्ली से आवृत यहाँ पे क्या पाया जाता है? केंद्रक पाया जाता है, जो कि प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाया जाता था। इसके अतिरिक्त प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं इसके अतिरिक्त यूकैरियोटिक कोशिकाओं में विभिन्न प्रकार के जटिल गतिकी यौन कोशिकी कंकाल जैसी संरचना मिलती है। इनमें आनुवंशिक पदार्थ गुणसूत्रों के रूप में व्यवस्थित रहते हैं। सभी यूकैरियोटिक कोशिकाएं एक जैसी नहीं होती। हाँ, ये देखिए एक बड़ी मुद्दे की बात है, सभी यूकैरियोटिक कोशिकाएं एक जैसी नहीं होती हैं। आप जा कर के पेपर कभी उठा के देखेंगे तो लगभग 70% क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन पूछ लिए गए हैं। बहुत सारे मित्र ऐसे यूपी के लगभग 10% लोगों की बात छोड़ दें तो लगभग 90% लोग ऐसे हैं कि जो हिंदी जोन में कंफर्ट हैं, ठीक है। तो 90% लोग को के साथ हम चल रहे हैं, 10% लोग जो इंग्लिश वाले हैं उनके लिए एक ही क्लास में पूरी एनसीईआरटी कवर की जाएगी। और हिंदी वालों से मेरी रिक्वेस्ट है कि उस क्लास को ज़रूर देखेंगे जिसमें हिंदी का पूरा सेशन, उनको इंग्लिश का पूरा सेशन मिल जाएगा और हिंदी का पूरा सेशन वो पढ़ ही रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि आप दो बार पढ़ लेंगे, एक बार इंग्लिश वाला एक बार हिंदी वाला, साथ में प्रैक्टिस पेपर पूरा कर लेंगे, तो इस चैप्टर से आने वाले क्वेश्चन के गलत होने के चांस खत्म हो जाएंगे। दोनों प्रैक्टिस पेपर आपको करना है, हिंदी वाला भी करना है, इंग्लिश वाला भी करना है। उससे क्या होगा कि इंग्लिश वाले में जो एसर्शन रीजन आता है वह एसर्शन रीजन आपके आने वाले किसी भी प्रश्न को गलत होने से बचाएगा और आप कहीं ना कहीं बहुत तेज़ी से आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका पादप एवं जंतु कोशिकाएं भिन्न होती हैं। देखिए यहाँ पे दिया है कि सभी कोशिकाएं यूकैरियोटिक कोशिकाएं एक जैसी नहीं होती हैं। पादप व जंतु कोशिकाएं, जंतु में भी यूकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है और पादप में भी यूकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है। पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्त, पादप कोशिका की बात करें तो कोशिका भित्त पाई जाती है, लवक पाए जाते हैं, लवक मतलब क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, प्लास्टिड, सॉरी लवक मतलब क्या होता है, प्लास्टिड होता है, ठीक। उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे, एवं एक बड़ी केंद्रीय रसधानी पाई जाती है, वैक्यूल्स मिलती है। ये किसकी बात हो रही, पादप कोशिका की बात हो रही। क्या पाया जाता है, कोशिका भित्त, सेलवाल हो गया, लवक यानी प्लास्टिड हो गया और एक बड़ी रसधानी मिलती है। जबकि प्राणी कोशिकाओं में ये अनुपस्थित होती है। दूसरी तरफ प्राणी कोशिकाओं में तारक काय मिलता है जो लगभग सभी पादप कोशिकाओं में अनुपस्थित होता है। आइए अब प्रत्येक कोश की अंगकों की संरचना व कार्यविधि का अध्ययन करें। आगे बढ़ेंगे तो कोशिका झिल्ली, पहली संरचना हमको मिलती है क्या, कोशिका झिल्ली। यहाँ से प्रश्न कई पूछे गए हैं, अगर आप प्रैक्टिस पेपर उठा करके देखेंगे, चाहे शिल्पी का, चाहे यूथ का, चाहे किसी और कंपनी का, तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि यहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं आपके TGT में भी, PGT में भी। कहने के लिए तो होता है कि मुझे आता है, लेकिन जब प्रश्न का सेगमेंट बनता है तो वहाँ पे प्रॉब्लम होने लगती है। वर्ष 1950 में इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज के बाद कोशिका झिल्ली की विस्तृत संरचना का ज्ञान संभव हो सका। इस बीच मनुष्य की लाल रक्त कणिकाओं की कोशिका झिल्ली के रासायनिक अध्ययन के बाद जीवद्रव्य झिल्ली की संभावित संरचना के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकी। अध्ययनों के बाद इस बात की पुष्टि हुई कि कोशिका झिल्ली मुख्यतः कोशिका झिल्ली मुख्यतः किसकी बनी होती है, देखिए यहाँ पे कोशिका झिल्ली मुख्यतः लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। इसमें प्रमुख लिपिड फास्फोलिपिड होते हैं। इसमें प्रमुख लिपिड कैसा होता है, फास्फोलिपिड होता है। मैंने जब लिपिड पढ़ रहे थे हम लोग तो हमने बताया था कि लिपिड तीन प्रकार के होते हैं, साधारण लिपिड होती है, संयुक्त लिपिड होती है और डेरिवेटिव्स लिपिड होती हैं। तो जो संयुक्त लिपिड होती हैं जब वो किसी दो तत्वों से मिलकर के बनती है तो उन्हें संयुक्त लिपिड कहते हैं। तो ये किससे मिलकर बनी होती है, फास्फोलिपिड से, ठीक है, जो दो सतहों से व्यवस्थित होती हैं। लिपिड झिल्ली के अंदर व्यवस्थित होते हैं जिनका ध्रुवीय सिरा बाहर की ओर व जल भीरु पुच्छ सिरा अंदर की ओर होता है। इससे सुनिश्चित हो, होता है कि संतृप्त हाइड्रोकार्बन की बनी हुई अध्रुवी पुच्छ जलीय वातावरण से सुरक्षित रहती हैं। इसके अतिरिक्त फास्फोलिपिड झिल्ली में कोलेस्ट्रॉल भी होता है। बाद में जैव रासायनिक अनुसंधानों से यह स्पष्ट हो गया कि कोशिका झिल्ली में प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। बाद में जैव रासायनिक अनुसंधानों से यह स्पष्ट हो गया कि कोशिका झिल्ली में प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। विभिन्न कोशिकाओं में प्रोटीन व लिपिड का अनुपात भिन्न भिन्न होता है। मनुष्य की रुधिराणु एरिथ्रोसाइट की झिल्ली में लगभग बावन प्रतिशत प्रोटीन मनुष्य की रुधिराणु इरिथ्रोसाइट में, आप लाल रक्त कणिकाओं को क्या कहते हैं? इरिथ्रोसाइट कहते हैं। श्वेत रक्त कणिकाओं को क्या कहते हैं? ल्यूकोसाइट कहते हैं। और जब जो आपका प्लाज जैसे ये ब्लड होता है तो ब्लड का कंपोजिशन आपको याद होगा कि ब्लड के कंपोजिशन में यहाँ पे प्लाज्मा होता है और यहाँ पे क्या होता है? ब्लड Cell होती हैं। ब्लड Cell तीन प्रकार की होती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। तो आरबीसी क्या कहते हैं? इरिथ्रोसाइट कहते हैं। डब्ल्यूबीसी क्या कहते हैं? जल्दी बता दीजिए, ल्यूकोसाइट कहते हैं। और तीसरा होता है क्या? प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स को क्या कहते हैं? थ्रोम्बोसाइट कहते हैं। ठीक है, झिल्ली लगभग बावन प्रतिशत क्या है? प्रोटीन है और चालीस प्रतिशत क्या है? लिपिड है। झिल्ली में पाए जाने वाले प्रोटीन को अलग करने की सुविधा के आधार पर दो अंगभूत या परिधि प्रोटीन भागों में विभक्त कर सकते हैं। परिधि प्रोटीन यानी जो झिल्ली के ऊपर पाई जाएंगी। परिधि प्रोटीन कहाँ पाई जाती है? झिल्ली की सतह पर पाई जाती हैं, जबकि अंगभूत प्रोटीन अंशतः या पूर्णतः झिल्ली में धंसे होते हैं। कोशिका झिल्ली का उन्नत नमूना उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में सिंगर व निकोलसन द्वारा प्रतिपादित किया गया, जिसे तरल किरमीर नमूना के रूप में व्यापक रूप से स्वीकार कर लिया गया। इसके अनुसार इसको क्या कहते हैं? तरल मोज़ेक मॉडल कहते हैं। ठीक है, और दूसरा नाम इसका क्या? फ्लूइड मोज़ेक मॉडल इंग्लिश में कहते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पे है। किसने दिया था? सिंगर और निकोलसन ने। कब दिया था? उन्नीस सौ बहत्तर में। ठीक है, इसके अनुसार लिपिड के अर्धतरली प्रकृति के कारण फास्फोलिपिड दो सतह के भीतर प्रोटीन पार्श्विक गति करता है। झिल्ली के भीतर गति करने की क्षमता उसकी तरलता पर निर्भर करती है। ये है पूरी तरह से आपकी कौन? फास्फोलिपिड। और इसको आप ध्यान से देखिए तो यहाँ पे इंट्रिंसिक प्रोटीन है, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन है, दो लेयर हैं। ठीक है, झिल्ली की तरली प्रकृति इसके कार्य इसके कार्य जैसे कोशिका वृद्धि, अंतरकोशिकीय संयोजन का निर्माण, श्रवण, ठीक, अंत अंतकोश अंतकोशिक कोशिका विभाजन इत्यादि की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। जीवद्रव्य झिल्ली का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य यह है कि इससे अणुओं का परिवहन होता है। यह झिल्ली इसके दोनों तरफ मिलने वाले अणुओं के लिए चयनित पारगम्य है। कुछ अणु बिना ऊर्जा की सहायता आवश्यकता के इस झिल्ली से होकर आते हैं, जिसे निष्क्रिय परिवहन कहते हैं। कह रहा कुछ कण कैसे हैं, ऊर्जा के कण हैं या कुछ अणु ऐसे हैं जो बिना ऊर्जा के, ऊर्जा उसमें खर्ची नहीं होती है, इसके अंदर आते जाते रहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? निष्क्रिय परिवहन कहते हैं। उदासीन विलेय सांद्र सांद्र प्रवणता के अनुसार जैसे उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर साधारण विसरण द्वारा इस झिल्ली से होकर जाते हैं। जल भी इस झिल्ली के उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गति करता है। विसरण द्वारा जल के प्रवाह को परासरण कहते हैं। कह रहा है विसरण द्वारा जब जल, विसरण द्वारा जल के प्रवाह को क्या कहते हैं? परासरण कहते हैं। ठीक है, चूंकि ध्रुवीय अणु जो अध्रुवीय लिपिड द्वि सतह से होकर नहीं जा सकते, उन्हें झिल्ली से होकर परिवहन के लिए झिल्ली की वाहक प्रोटीन की आवश्यकता होती है। कुछ आयन या अणुओं का झिल्ली से होकर परिवहन उनकी सांद्रता प्रवणता के विपरीत, जैसे निम्न से उच्च सांद्रता की ओर, इस प्रकार के परिवहन हेतु ऊर्जा आधारित प्रक्रिया होती है। इसमें एटीपी का उपयोग होता है, जिसे सक्रिय परिवहन कहते हैं। यह एक पंप के रूप में कार्य करता है, जैसे sodium ion potassium ion pump. हम लोग पढ़ेंगे सोडियम पोटेशियम आयन पंप के बारे में। उसके बाद अगला हमारा अंगक है कोशिका भित्ति। जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया, कोशिका भित्ति कहाँ पाई जाती? पादप कोशिकाओं में पाई जाती, हालांकि कुछ कवक में भी पाए जाते हैं। और कहाँ पाए जाते हैं? बैक्टीरिया की भी कोशिका के ऊपर कोशिका भित्ति पाई जाती है। और कहाँ पाए जाते हैं? जो आपके प्रो प्रोटिस्टा जगत के जीव हैं, जैसे कि आपका यूग्लीना है, उसके ऊपर पेलिकल की लेयर पाई जाती है। तो यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, हम लोग कवर करेंगे, कभी उस पर चर्चा भी करेंगे। आपको याद ही होगा कि कवक व पौधों की जीव द्रव्य झिल्ली के बाहर पाए जाने वाली दृढ़ निर्जीव आवरण की कोशिका भित्ति कहते हैं। कोशिका भित्ति कोशिका को केवल यांत्रिक हानियों और संक्रमण से ही रक्षा नहीं करता है, बल्कि यह कोशिकाओं के बीच आपसी संपर्क बनाए रखने तथा अवांछनीय बृहद अणुओं के लिए अवरोध प्रदान करता है। शैवाल की कोशिका भित्ति सेलुलोज, गैलेक्टेंस, मोनास व खनिज जैसे कैल्शियम कार्बोनेटों की बनी होती हैं। किसके बनी होते हैं? देखिए यहाँ पे दिया है, सेलुलोज की हो सकती हैं, गैलेक्टेंस की हो सकती हैं, मोनास की हो सकती हैं, खनिज तत्वों से और कैल्शियम कार्बोनेट की खनिज तत्वों से मिलकर के बनी होती हैं। जबकि दूसरे पौधों में यह सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन व प्रोटीन की बनी होती हैं। नवपादप कोशिका की कोशिका भित्ति में स्थित प्राथमिक भित्ति में वृद्धि की क्षमता होती है, जो कोशिका की परिपक्वता के साथ घटती जाती है व इसके बाद कोशिका के भीतर की तरफ द्वितीय भित्ति का निर्माण होने लगता है। मध्य पटलिका मुख्यतः कैल्शियम पेक्टेट की बनी सत्ता होती है, जो आसपास के विभिन्न कोशिकाओं को आपस में चिपकाए व पकड़े रहती है। कोशिका भित्ति एवं मध्य पटलिका में जीव द्रव्य तंतु प्लाज्मोडेस्मेटा आड़े तिरछे रूप से स्थित होते हैं, जो आसपास के कोशिका द्रव्य को जोड़े रखते हैं। तो ये था पूरा आपका कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली और किसको, यूकैरियोटिक कोशिका को हमने इस वीडियो में कवर किया। नेक्स्ट वीडियो में हमने सारे अंग को कवर करना है, जैसे कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, उसके बाद आपका कौन है, गाल्जी उपकरण है, उसके आगे बढ़ेंगे तो आपको लयनकाय है, रसधानी है, ठीक है, और उसके बाद आपका माइटोकॉन्ड्रिया है। माइटोकॉन्ड्रिया के आगे बढ़ने के बाद यहाँ पर हम लोग समझेंगे लवक है, प्लास्टिड, और उसके बाद क्लोरोफिल, राइबोसोम, और इतना करने के बाद सेंटोपंचर और पच्छाप तथा कसाब सीलिया और फ्लैजिला के बारे में कवर कर लेंगे। और उसके बाद तारक का है, तारक केंद्र, केंद्रक, तो इतना कर लेने के बाद धीरे धीरे हमारा कोर्स क्या होगा, खत्म होगा। और नेक्स्ट वीडियो आपका थोड़ा सा बड़ा होगा, लेकिन उसमें हम पूरे कोर्स को कवर करने का प्रयास करेंगे, जिससे यह चैप्टर क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग किसको पढ़ेंगे, टिश्यू को पढ़ेंगे। और टिश्यू पढ़ने के बाद टिश्यू को दो दिन तीन दिन में पढ़ेंगे और टिश्यू पढ़ने के बाद हम लोग तुरंत प्रवेश कर जाएंगे किसमें, फिजियोलॉजी वाले पोर्शन में। और फिजियोलॉजी वाला पोर्शन डाइजेस्टिव सिस्टम से शुरू करेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। जिस समय आप फिजियोलॉजी पढ़ रहे होंगे उसी समय इन चैप्टर्स के आप क्या कर रहे होंगे, क्वेश्चन कर रहे होंगे। तो जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, अपने दोस्तों को कर दीजिए शेयर। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।